आज की वीडियो में हम आपको अपकमिंग और ब्राजील में लांच हॉंडा XRE300 और उसके फीजर्स और स्पेक्स के बारे में बताएंगे तो मेक शूर अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल नोटिफिकेशन आउन कर लें ताकि जो भी न्यू वीडियो हम डाले उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जाए और आप हमसे कार से रिलेटेड कुशन भी हमारे इ आटो मोबिल मैनुफेक्चरिंग कमपनी हॉन्डा ने अपनी बाइक हॉन्डा एक्स आरी 300 का 2021 मर्जन लॉंच कर दिया है हाला कि यह मॉडल इंडिया में नहीं लॉंच किया गया है कमपनी ने अभी इसे ब्राजील में लॉंच किया है या हॉन्डा की एडवेंचर बाइक है इंडिया में इस बाइक के डेब्यू की कोई इंफोमेशन नहीं है अभी तक हॉन्डा की या एडवेंचर बाइक कई वहतरीन फीचर के साथ आती है तो आईए जानते हैं इस बाइक के में क्या कुछ खास है इंजन और पावर की बात करें तो या एडवेंचर टू वीलर अग्रेसिव लूप के साथ आती है और इसके साथ आपको डिजिटल इंस्ट्रुमेंटर क्लॉस्टर बिलता है जो की फुली एलेडी है इस बाइक को पावर मिलती है 291 सीसी के एयर कूल्ड सिंगल सिलेंडर इंजन से बाइक में 5 स्पीड गेर बॉक्स दिया गया है 2021 हॉन्डा XRE300 बाइक का एक मस्कुलर फ्यूल टैंक के साथ आती है जिसकी क्यापसिटी 13.8 लीटर की है बाइक में स्टेप अप सिंगल सीट पिलियन ग्रैब रेल के साथ दी गई है इसके अलावा बाइक को लुक भी काफी शानदार है जो अप वेश्ट एग्जॉस्ट और आई कैचिंग ग्राफिक से लेस है बाइक में LCD इंस्ट्रुमेंट कॉंसूल और और LED लाइटनिंग सेटप दिया गया है बाइक में 21 इंच फ्रंट और 18 इंच रियर स्पोग वील दिये गया है इंडिया में इस बाइक की लाउंचिंग के बारे में अभी तक कोई इंफोर्मेशन सामने नहीं आई है और माना जा रहा है की कंपनी इसे इंडिया मार्केट में नहीं लाएगी ब्राजील में इस बाइक की प्राइस 20,390 ब्राजीले डॉलर यानि लगभग 2.9 लाइक रुपे इंडिया हो सकती है आज की वीडियो में बस इतना ही आई हो आपको वीडियो इंफोर्मेटिव लगी होगी अगर लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें शेयर करें और कॉमेंट करके अपने सुझेशन हम से शेयर करें ताकि हम उन पर वीडियो बनाकर आप तक पह जयाल रखिये और देखते रहिए एक आटोमोटिव ब्लॉक्स